उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और अच्छा होना भी ज़रूरी है इस टाइम पे। दोस्तों देखिए पॉजिटिव रहिए, आपका एग्जाम जैसा भी जा रहा है उससे घबराना नहीं है, बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना दोस्तों। मैं इसलिए एनालिसिस लेके नहीं आया हूँ दोस्तों, आप लोगों को परेशान नहीं होना है। मैं वो वीक पॉइंट लेके आया हूँ जहाँ आप लोग फंस रहे हैं एग्जाम में, जहाँ आप लोग एग्जाम में फंस रहे हैं। वो आप लोग एग्जाम में फंसते हैं कहाँ पे दोस्तों, तो अर्थमेटिक के क्वेश्चन में फंस रहे हैं। अर्थमेटिक के अर्थमेटिक के क्वेश्चन में आप लोग एग्जाम में फंस रहे हैं। जो भी आप बैंकिंग के एग्जाम में बैठ रहे हैं आप लोग वहाँ फंस जा रहे हैं। दोस्तों देखिए हो क्या रहा है, आप लोगों ने डीआई की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर रखी है, पर होता क्या है कि एक डीआई जो आता है आपका वो कैलकुलेटिव आ जाता है, तो कैलकुलेटिव आता है तो आपको मजबूरन उनको छोड़ना पड़ जाता है। आप क्या करें, तो आपने अर्थमेटिक के क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं ज़्यादा कर रखी है, इस वजह से आप एग्जाम में नहीं बना पाते हैं। एक तो रीज़न ये है आपकी प्रैक्टिस कम है, दूसरा रीजन ये है कुछ बच्चे प्रैक्टिस भी ज़्यादा करके आते हैं लेकिन उनका अप्रोच जो होता है दोस्तों वो अप्रोच वही ट्रेडिशनल एक्स वाई वाला अप्रोच रहता है या फार्मूला बेस्ड अप्रोच रहता है, या तो एक्स वाई पे या फार्मूले बेस्ड अप्रोच रहते हैं, तभी आपके अटेम्प्ट कम हो पाते हैं दोस्तों। और अटेम्प्ट कम हो पाते हैं और आप अर्थमेटिक का क्वेश्चन लगा ही नहीं पाते दोस्तों, मैं बता रहा हूँ। और आप एक मिनट डेढ़ मिनट ले लेते हैं अर्थमेटिक के क्वेश्चन लगाते हैं, तो इस इससे बेटर रहता है कि आप सोचते हैं कि छोड़ दें। दोस्तों मैं कुछ ऐसा शानदार तरीका बताऊंगा आपको, ट्रिक नहीं बताऊंगा दोस्तों, याद करने वाले कुछ ट्रिक नहीं बताऊंगा, जो भी चीज़ बताऊंगा वैसी चीज़ें बताऊंगा जो कुछ भी आपको याद नहीं करना पड़े दोस्तों। तो मैं कुछ ऐसे शानदार से तरीके बताऊंगा जिससे आप अर्थमेटिक के क्वेश्चन बहुत आसानी से कर लेंगे चंद सेकंडों में दोस्तों, मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीस सेकंड, बीस से तीस सेकंड में, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। बीस से तीस सेकंड में अर्थमेटिक का क्वेश्चन आप लोग उड़ा पाइएगा। अगर आपके एग्जाम में दस क्वेश्चन अर्थमेटिक के आते हैं IBPS PO में, तो दस में से आप आठ क्वेश्चन जो है वो बीस से तीस सेकंड में कर पाएंगे दोस्तों। एक आध तो थोड़ा सा कैलकुलेशन रहेगा वो एक मिनट ले जाएगा, बाकी जो एक या से दो क्वेश्चन रहेगा वो आपका एक मिनट का समय ले जाएगा। एक मिनट से ज़्यादा किसी में भी नहीं लगेगा दोस्तों, एक मिनट से ज़्यादा किसी में भी नहीं लगेगा। सात से आठ क्वेश्चन आपके जो बनेंगे वो बीस से तीस सेकंड में बनेंगे और एक से दो क्वेश्चन आपका एक मिनट में बनेगा दोस्तों। तो एक से दो एक मिनट वाला उसको क्या कर देना, हमें स्किप कर देना, बाकी सात से आठ क्वेश्चन जो आसान होगा उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले बात करते हैं दोस्तों, हम, हम लोग उस चीज़ पे बात करते हैं कि आप लोग गलती क्या करते हैं। तो देखिए सबसे पहले ना मैं इस क्वेश्चन का अप्रोच बताऊंगा जो आप लोग लेते हो एग्जाम में, आपकी अप्रोच मैं बताऊंगा, फिर मैं बच-, बताऊंगा कि अप्रोच सुधारे कैसे। तो देखिए आपकी अप्रोच कैसे होती है, बहुत सारे स्टूडेंट जो मिस्टेक करते हैं, तो स्टूडेंट अप्रोच जो आपको टाइम, टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो देखिए आप लोग क्या करते हैं, चौबीस के जी यहाँ पे चौबीस रुपये पे दो के जी खरीदा, तो चौबीस दुनिया आप लोग क्या कर देते हो, तो फोर्टी एट फोर्टी एट कर देते हो, प्लस थ्री के जी एक्स के हिसाब से थ्री एक्स टोटल कितना खरीदा, पाँच के जी दोस्तों, टोटल कितना खरीदा, पाँच के जी। इस पे बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ था, इस पे बीस परसेंट का प्रॉफिट आप लोग कैसे निकालते हो, तो इंटू सिक्स बाई फाइव कर देते हो आप लोग, ठीक है। और इसकी वैल्यू आप लोग कहाँ से इक्वेट कर देते हो, तो 29.88। इसकी वैल्यू आप लोग दोस्तों क्या करते हो, 29.88। अब आपने कैलकुलेशन यहीं से बढ़ा दिया दोस्तों, आपका जो कैलकुलेशन है ना यहीं से इंक्रीज कर गया। अब आप काटते ही रह जाइएगा 29.88 को, कैसे काटे कैसे काटे क्या करे। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ये सिक्स बाई फाइव कैसे हुआ दोस्तों मैं बता देता हूँ। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू वन बाई फाइव, तो पाँच में एक बढ़ा सिक्स बाई फाइव। आप सोचते बहुत आसानी से कर लिया हमने, नहीं नहीं, तो ये छः से आप इसको काटते हो तो कितना टाइम्स, फोर टाइम्स पॉइंट, फिर नाइन टाइम्स और एट, फोर नाइन्टी एट। अब फोर नाइन्टी एट को पच्चीस से गुना करना है दोस्तों, तो ये forty eight plus three x हो जाएगा is equal to four point nine eight into कितना करते हो दोस्तों, ट्वेंटी फाइव। अब देखिए ट्वेंटी फाइव से भी गुना करना काफ़ी आसान नहीं है, तो पच्चीस से करते हैं तो जीरो यहाँ पे हो जाएगा और पाँच, और यहाँ पे दो अंक के बाद डेसिमल आएगा तो दो अंक के बाद डेसिमल, और ये कितना हो जाएगा दोस्तों चार और ये बारह, तो one two four point five zero, ये कितना हो गया फोर्टी एट अब प्लस थ्री एक्स की वैल्यू आ गई दोस्तों। तो यहाँ से थ्री एक्स आप उसमें फोर्टी एट माइनस कर देते हो दोस्तों। इसमें आप लोग क्या कीजिएगा, फोर्टी एट को उधर ले जाके माइनस कर लीजिएगा, तो ये आपका आ जाएगा seventy six point five, three x की वैल्यू सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो एक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी, यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, यहाँ से तो आप तीन से डिवाइड कर दे सकते हैं, टू टाइम्स, फिर यहाँ फाइव टाइम्स और point five, twenty five point five आ जाएगा आपका। तो twenty five point five option number B is the right answer. चलिए आपका अप्रोच ये रहता है दोस्तों, और इस अप्रोच में आपको कम से कम नहीं भी लगेगा तो आपको एक मिनट का समय लगेगा दोस्तों। आप कहेंगे, और उसके बाद आप एग्जाम देकर आते हो, कहते सर पेपर बहुत कैलकुलेटिव था, क्या करें, अर्थमेटिक का क्वेश्चन इतना कैलकुलेटिव था कि हम बना ही नहीं पाते हैं, और इतना रिलैक्स होकर आपने बनाया तो एक मिनट लगा। एग्जाम में ये भी हो सकता है कि इस अप्रोच से आपका दो मिनट लग जाए, इस अप्रोच से आपका क्या लग जाए, दो मिनट लग जाए। चलिए दोस्तों उसके बाद बात करते हैं दूसरे अप्रोच की। कुछ होशियार बच्चे होते हैं जो इससे ज़्यादा थोड़ा इंटेलिजेंट होते हैं, वो क्या सोचते हैं कि अरे नहीं इसमें तो एलिगेशन लगा दो बहुत आसानी से हो जाएगा। कुछ क्या सोचते हैं कि इसमें एलिगेशन लगा दो बहुत आसानी से हो जाएगा, सर ने तो एलिगेशन पढ़ा रखा है और सर ने एलिगेशन बहुत अच्छे से बता भी रखा है, तो हम लोग क्या करते हैं एलिगेशन लगा देते हैं। तो ये भी आपकी स्टूडेंट अप्रोच, स्टूडेंट अप्रोच, वो थोड़ा स्मार्ट स्टूडेंट, उनको हम लोग क्या बोलेंगे, थोड़ा स्मार्ट स्टूडेंट, ठीक। जो स्टूडेंट होंगे वो क्या होंगे, थोड़ा सा स्मार्ट होंगे जो एलिगेशन लगाएंगे इसमें दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए बीस परसेंट की वैल्यू आप लोग करते हैं, तो यहाँ से मार्कर चेंज कर दिया जाए कंप्यूटर जी, बीस परसेंट की वैल्यू आप लोग बोलिएगा वन बाई फाइव, तो प्रॉफिट हो गया one by five, one by five पाँच में एक का प्रॉफिट हुआ तो छः, छः की वैल्यू हो गई ट्वेंटी नाइन पॉइंट एट एट, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी तो फोर पॉइंट नाइन एट अभी हमने किया था। फिर यहाँ से पाँच की वैल्यू आप लोग लीजिएगा तो twenty four point nine, cost price जो मिक्सचर का आया वो कितना आ गया दोस्तों, तो ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन का आया। आप लोग एलिगेशन कैसे लगाएंगे, तो पहली वाली वैल्यू चौबीस हो गई, दूसरी वाली वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन हो गई। और कुछ होशियार बच्चे क्या करते हैं, यहाँ एक्स ही रख देते हैं और यहाँ दो और तीन कर देते हैं, फिर इसका इसमें गुना करते हैं, फिर वो करते हैं चौबीस इंटू दो plus three into x divided by तीन प्लस दो पाँच is equal to twenty nine point twenty four point nine. ये अप्रोच कुछ लोग लगाते हैं, जो कि दोस्तों ये नहीं लगाना आपको, इसकी रिक्वायरमेंट आपको नहीं है, आप सीधा लगाइए। ये सब की क्या रिक्वायरमेंट है, बेसिक तरीका लगाने का आपको नॉट रिक्वायर्ड दोस्तों। देखिए क्या करना है, यहाँ से एलिगेशन लगाते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ से माइनस कर दीजिए, इनका डिफरेंस लीजिए तो जीरो पॉइंट नाइन, थ्री की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट नाइन, तो दो का वैल्यू कितना आ गया जीरो पॉइंट सिक्स, इधर वाली वैल्यू कम है तो इधर वाला क्या होगा ज़्यादा होगा, तो जीरो पॉइंट सिक्स इसमें ऐड कर दीजिए, तो ये वैल्यू जीरो पॉइंट सिक्स ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव हो जाएगा total, twenty five point five is the right answer. इसमें भी लगभग आप उतना ही आपने काम किया और लगभग आपका चालीस, चालीस सेकंड पचास सेकंड लग ही जाएगा दोस्तों, इससे कम नहीं लगेगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। अगर ये भी अप्रोच आप लगाइएगा तो चालीस पचास सेकंड लग जाएगा, लेकिन इसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है आपको। देखिए इसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है, थोड़ा सा स्मार्टली वर्क कीजिए और थोड़ा सा मार्जिन लेके चलिए। आजकल बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं ना उसमें नन ऑफ दीज नहीं रहता है, खैर इसमें तो दिया हुआ था, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं आपके एग्जाम में जिसमें नन ऑफ दीज नहीं रहता है, ठीक है। तो हमारा अप्रोच क्या होगा, देखिए क्वेश्चन को देखने का नजरिया होना चाहिए। अगर नजरिया आपका क्वेश्चन को देखने का स्मार्ट है ना तो आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व, स्मार्टली सॉल्व भी कर लीजिएगा। देखिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं ना, जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ये वैल्यू, तो इस वैल्यू को चेंज कर दीजिए दोस्तों और इसको काट दीजिए और इस वैल्यू को बोल दीजिए तीस, बीस परसेंट का फ़ायदा तो तीस, वन बाई फाइव, पाँच में एक का फ़ायदा छः, छः में तीस तो पाँच में पच्चीस हो जाएगा। तो मिडिल वैल्यू कितना निकल गया दोस्तों, पच्चीस निकल गया। ये कितना हो गया चौबीस, ये रेशियो कितना हो गया टू इस टू तीन, तीन की वैल्यू एक आ गई तो दो की value almost one by three, two by three, zero point six के आसपास आएगा। कितना आएगा जीरो पॉइंट सिक्स, तो ये पच्चीस से थोड़ा सा ज़्यादा होगा, पच्चीस से ज़्यादा होगा, थोड़ा सा ऑलमोस्ट थोड़ा सा डेसिमल छब्बीस से कम होगा और पच्चीस से ज़्यादा होगा दोस्तों, तो पच्चीस से ज़्यादा और छब्बीस से कम डेसिमल में आएगा, तो option number B is the right answer. Option से देख के थोड़ा सा अपना नन ऑफ दीज को क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करके चलेंगे दोस्तों, क्योंकि नन ऑफ दीज दस क्वेश्चन में से एक ही या दो में होगा और मोस्टली आजकल देख रहे हैं आप लोग नन ऑफ दीज आते भी कम है। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग स्मार्टली समय को बचा सकते हैं, समझ गए। चलिए moving to our next question, एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन कर दूँ, ओरली भी बना सकते थे। बीस परसेंट वन बाई फाइव, पाँच में एक छः, छः पच्चीस तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, तो ये पच्चीस हो गया, चौबीस पच्चीस, दो इस टू तीन का रेशियो, तो ये कितना हो गया ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा हो जाएगा दोस्तों। चलिए ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। ये देखिए फोर्टी फोर, ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो गया दोस्तों, इसके लिए घबराना नहीं है आप लोग। टाइपिंग एरर इसमें भी हुआ है कि और में भी हुआ है, इसकी बार मैं चेक कर लेता हूँ। नहीं दोस्तों सिर्फ यही है, एटलीस्ट हुआ था तो मैंने चेंज कर दिया था, लेकिन लग रहा है ये पुराना वाला ही अपलोड हो गया। कोई दिक्कत नहीं, आपको परेशान नहीं होना है। क्या करें, एक बार वीडियो को पॉज करें और खुद से ट्राई करें आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोगों ने ट्राई किया होगा। कह रहा है एट ब्लू है, फाइव येलो और सेवन रेड बॉल्स। आप लोग जो लगाते हैं ना एनसीआर, प्रोबेबिलिटी में कहीं एनसीआर की जरूरत नहीं है, प्रोबेबिलिटी में कहीं भी एनसीआर की जरूरत नहीं है। अप्रोच बदलिए, अटेम्प्ट ज़्यादा होगा। मैं फिर कह रहा हूँ अप्रोच बदलिए, अटेम्प्ट बढ़ेगा। जब तक अप्रोच नहीं चेंज कीजिएगा अटेम्प्ट नहीं बढ़ सकता दोस्तों, आपको अप्रोच बदलना ही पड़ेगा अटेम्प्ट बढ़ाने के लिए। What is the probability of choosing one yellow, आइदर वन येलो और वन रेड, तो या तो वन येलो निकालना है या तो वन रेड निकालना है। तो येलो कितना पाँच और रेड कितना सात, तो यही बारह में से हमें दोनों में से कोई भी निकालना है तो कितना निकालना है, बारह कितने में से, तो ये सा आठ सात पंद्रह पाँच बीस, बारह कितने में से, बीस में से, तो प्रोबेबिलिटी आपका यही हो जाएगा, बारह निकालना है हमको कितने में से, बीस में से, तो चार से करेंगे तीन और तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच is the right answer. दस सेकंड ये भी लगा आपको, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है दोस्तों। चलिए moving to our next question. PDF देखिए, अगर ये सब क्वेश्चन का आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम में मैंने पीडीएफ अपलोड कर रखा है, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है टैंक दो फिल है, ये जो एक करता है फिल कितने में, साठ में, दूसरा करता है कितने में, चालीस में, और सी जो एम्प्टी करता है, खाली करने वाला जो है वो कितने में कर रहा है, पंद्रह में। तो यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, ये टाइम हो गया, वर्क ले लीजिए इनका एक सौ बीस। कैसे सेलेक्ट करते हैं, तो कुछ बच्चे ये होशियारी करते हैं एग्जाम में, क्या होशियारी करते हैं, तो ये दो से काटते हैं तीस, बीस और पंद्रह, फिर पाँच से, अरे नहीं देखिए सबसे बड़ा नंबर सेलेक्ट कीजिए साठ, साठ को दो से गुना कीजिए एक सौ बीस, एक सौ बीस को चालीस भी निपटा देगा, पंद्रह भी निपटा देगा। कोई ऐसा नंबर चूज करना है, नहीं निपटाता तो साठ को तीन से करते हैं, साठ को चार से करते हैं, आपका काम हो ही जाता। कंप्यूटर जी ये बंद हो गया, सॉरी जरा सा इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से, स्क्रीन बंद हो गया। एक बार फिर से कंप्यूटर जी इसको स्टार्ट कर दिया जाए। चलिए वापस से वहीं पे हम लोग चले आए हैं। तो देखिए, तो मैं आप लोगों को बता रहा था यहाँ पे क्या करना है, बड़े वाले नंबर को पिक करना है, उसको दो से तीन से गुना कर देना है, तो वही आपका एलसीएम। देखिए जरूरी नहीं कि आप एलसीएम ही ले, लोएस्ट कॉमन ही ले, कोई भी मल्टीपल ऐसा ले जो सबसे कट जाए। छोटा लेते हैं तो थोड़ा सा कैलकुलेशन हमारा क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। तो ये इसकी एफिशिएंसी निकल के आएगी यहाँ पे दो, इसकी एफिशिएंसी निकल के आएगी तीन, और ये एफिशिएंसी माइनस एट निकल के आएगी दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये खाली कर रहा है, क्या कर रहा है, खाली कर रहा है। तो कंबाइंड एफिशिएंसी तीन दो पाँच माइनस तीन हो जाएगी, माइनस तीन से ये खाली करेगा। तो क्या पूछ रहा है, if pipe A and B are open for twelve hours, pipe A और बी को बारह घंटा के लिए खोला गया, तो तीन दो पाँच, बारह पाँच साठ, साठ वर्क कर लेंगे, बारह इंटू पाँच, सिक्सटी वर्क कंप्लीट हो जाएगा। After how many hours the tank will be empty, जब पाइप सी को ओपन किया गया तो कितने देर के बाद टैंक खाली हो जाएगा, ये पूछ रहा है। तो साठ काम करेंगे, लेकिन दोस्तों ये तीन इफिशियंसी से खाली करेगा, तीन इफिशियंसी से खाली करेगा तो ये कितना समय लेगा, तो बीस आवर लेगा। तीन इफिशियंसी से खाली करेगा तो बीस hour, option number B clear है। कह रहा है ना ए और बी को बारह घंटे के लिए खोला गया, तो बारह घंटे के लिए ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी हो गई, पाँच। ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी हो गई आपकी पाँच, पाँच बारह घंटे, एक घंटे में पाँच यूनिट काम करेंगे तो बारह घंटे में कितना, बारह पाँच साठ यूनिट काम करेंगे। अब जब सी को ओपन किया गया तो ये तो नहीं बोला कि ए और बी को बंद किया गया, साथ में काम कर रहे हैं, तो साथ में काम कर रहे हैं तो तीनों की एफिशिएंसी तीन, माइनस थ्री क्या सिग्निफाई कर रहा है कि वो तीन यूनिट से खाली कर रहा है। साठ यूनिट वर्क करना था तीन एफिशिएंसी के साथ, तो बीस घंटा लेंगे, समझ रहे हैं। चलिए moving to our next question, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों। आपका अप्रोच शायद कुछ और होगा, अपना कुछ और होगा। पहले बात करते हैं बेसिक तरीके की, सबसे सिंपल बात करते हैं हम लोग किसकी, बेसिक तरीके की। देखिए एग्जाम में ना सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ये जो आप क्वेश्चन का लेंथ देख रहे हैं, क्वेश्चन का लेंथ बहुत ज़्यादा है।
लेंथ क्या है, मैक्सिमम लेंथ है इस क्वेश्चन का। तो इसको क्या कर देना आपको एग्जाम में स्किप कर देना दोस्तों। मैं रिकमेंड यही करूंगा कि इस टाइप के क्वेश्चन को आपको एग्जाम में क्या कर देना है, स्किप कर देना है, अटेम्प्ट नहीं लेना है। क्या कर देना है दोस्तों, स्किप कर देना, कोई अटेम्प्ट नहीं लेना। फिर भी अभी हम लोग सीखेंगे तो इसका बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन की हम लोग बात करते हैं। और दोस्तों देखते हैं इसका बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन क्या हो सकता है। ठीक है, तैयार हैं क्या सब लोग? चलिए, तो कह रहे हैं ना 96 लीटर मिक्सचर में वाटर और मिल्क है, वाटर 40% है। तो आप लोग क्या करते हैं ना, 96 लेते हो और यहाँ पे वाटर 40%, तो 96 का 40% आप लोग वाटर निकाल लेते हो दोस्तों। तो 40% कैसे निकालते हो, तो पर छः चौका चौबीस के चार हाथ में लगा दो, तो छत्तीस और दो थर्टी एट, तो थर्टी एट पॉइंट फोर आप लोग निकाल लेते हो, फिर इसमें से निकाल के ये करते हो। नहीं नहीं, ये रिक्वायरमेंट नहीं है, पहले आगे पढ़ो तो है क्या, आप लोग एक लाइन पढ़ते हो सॉल्व करना शुरू कर देते हो। अरे क्वेश्चन को देखो तो पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है, the milkman क्या कह रहा है, सोल्ड 12 लीटर सोल्ड किया दोस्तों, तो 96 था, 12 सोल्ड करने के बाद 84 बचा, 84 में भी तो परसेंटेज वही रहेगा कि बदल जाएगा, 84 में भी आपका परसेंटेज वही रहेगा। ठीक है, customer and then add 10 litre of pure milk and 15 litre of water. तो यहाँ पे दोस्तों क्या रहा आपके पास, मिल्क और ये वाटर, इसमें जो भी वैल्यू था इसमें 10 लीटर मिल्क ऐड कर दिया और 15 लीटर क्या ऐड कर दिया, water. What approximate percentage of water in the final mixture, अब जो परसेंटेज होगा वाटर का वो फाइनल मिक्सचर में क्या होगा, हमसे यही पूछ रहा है दोस्तों। चलिए, अब ये सारा चीज़ ऐड करने के बाद जो परसेंटेज होगा वाटर का वो क्या होगा फाइनल मिक्सचर में, हमसे इतनी सिंपल सी चीज़ पूछी जा रही है दोस्तों। तो सबसे आसान तरीका क्या है, मैं उस पर भी चर्चा करूंगा और कैसे अप्रोच लेंगे एग्जाम में हम उस पर भी चर्चा करेंगे। तो पहले इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है, तो बात करते हैं हम लोग पहले 84, 84 में कितना वाटर 40% है, तो 40% कैसे निकलेगा दोस्तों, इसका 40% 4 से गुना कर चार चौका सोलह और बत्तीस और एक तैंतीस, थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स हो जाएगा। इसको माइनस कर देंगे तो पॉइंट फोर और ये पचास पॉइंट चार, इसको ऐड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा सिक्सटी पॉइंट चार, और यहाँ पे ऐड कर दीजिए दोस्तों तो फोर्टी एट पॉइंट सिक्स हो जाएगा। हमसे अप्रॉक्स वैल्यू पूछा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो हम लोग भी अप्रॉक्स कैलकुलेट करेंगे, लेकिन पहले मैं एक बार एग्जैक्ट निकाल के आप लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे ऐड कितना हुआ, तो दस पच्चीस ऐड हुआ, यहाँ पे ऐड कितना हुआ है तो पच्चीस ऐड हुआ, तो टोटल जो मिक्सचर हो गया पच्चीस ऐड होने के बाद वो एक सौ नौ हो गया। कितना हो गया, एक सौ नौ हो गया। तो ये साठ और forty, forty eight point six, तो यहाँ से ये यहाँ वाटर का परसेंटेज पूछा हमसे, तो वाटर कितना है तो फोर्टी एट पॉइंट सिक्स, कितने में से एक सौ नौ में इंटू हंड्रेड परसेंट। अब यहाँ आप कैलकुलेशन में फंस जाते हो दोस्तों, यहाँ पे आप लोग क्या करते हो कैलकुलेशन में फंस जाते हो। लेकिन देखो ना एग्जाम में एक बात समझिएगा, यहाँ से हमसे पहले ही बोल दिया, क्या पूछा है अप्रॉक्स परसेंटेज, तो ये भी हम लोग वैल्यू क्या लेंगे, एग्जैक्ट सॉल्व नहीं करेंगे, यहाँ से क्या ले लेंगे हम लोग अप्रॉक्स ले लेंगे। तो अप्रॉक्स इसको हम लोग अप्रॉक्स कितना ले सकते हैं, तो इसको हम लोग अप्रॉक्स पचास ले सकते हैं, कितना पचास, और इसको भी बढ़ा दीजिए तो इसको अप्रॉक्स एक सौ दस ले ले सकते हैं। तो पाँच बटा ग्यारह, और पाँच बटा ग्यारह की वैल्यू देखिए दोस्तों कितनी होती है, एक बटा ग्यारह की वैल्यू हमें पता है एक बटा ग्यारह की वैल्यू नाइन पॉइंट जीरो नाइन, तो पाँच बटा ग्यारह की वैल्यू पैंतालीस पॉइंट जीरो पाँच, सॉरी पैंतालीस पॉइंट फोर पाँच हो जाएगा ये, तो पैंतालीस is the right answer. Option number कितना, सी। क्लियर है, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, सी। उम्मीद करते हैं समझ आ रहा होगा दोस्तों आप लोग को। अब देखिए ना यहाँ पे ना एक चीज़ थोड़ा सा यहाँ देखिए स्मार्टली हम लोग एग्जाम में क्या करेंगे, देखिए पांचों ऑप्शन दिया हुआ है, नन ऑफ these नहीं दिया हुआ है, तो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क हमें करना होगा, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क, ज़्यादा नहीं, बस देखिएगा और आंसर को टिक कर दीजिएगा दोस्तों, बस सिर्फ और सिर्फ देखना है और टिक करना है। बताइए वाटर कितना है यहाँ पे, तो बोलिएगा वाटर है दोस्तों चालीस परसेंट और मिल्क कितना है, तो मिल्क होगा साठ परसेंट, कोई इशू नहीं है। वाटर ऐड कितना किए हैं, तो दस litre of pure milk add किए हैं और पंद्रह लीटर क्या ऐड किए हैं, वाटर ऐड किए हैं, तो पानी ज़्यादा ऐड किए हैं, पानी क्या किए हैं, ज़्यादा ऐड किए हैं, तो पानी ज़्यादा ऐड किए हैं तो पानी का परसेंटेज बढ़ेगा, पानी ज़्यादा ऐड किए हैं तो पानी का परसेंटेज बढ़ेगा और मिल्क का परसेंटेज क्या हो जाएगा दोस्तों, घट जाएगा, पानी का परसेंटेज बढ़ेगा और मिल्क का परसेंटेज आपका क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो इतना ज-, क्योंकि ऑलमोस्ट ये वैल्यू जो है ना वो बराबर है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो बहुत ज़्यादा चेंज भी इसमें होने वाला नहीं है। तो चालीस से थोड़ा सा ही ज़्यादा होगा दोस्तों, चालीस से थोड़ा सा ही ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा नहीं। तो आप बाई ऑप्शन आप देखिए थोड़ा सा आप लोग सैंतालीस को और पैंतालीस दो ऑप्शन है, मैं आपको बता रहा हूँ फोर्टी सेवन और फोर्टी फाइव दो क्लोज है, तो थोड़ा सा स्मार्टली आप लोग क्लिक कर सकते हैं, बिना सॉल्व किए हुए क्वेश्चन को आप लोग एक कोई भी टिक कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा मार्जिन आप लोग लेके चलेगा, अटेम्प्ट बढ़ेगा आपका, अटेम्प्ट आपका बढ़ेगा। इस क्वेश्चन को आप दस सेकंड में कर लीजिएगा तो जो आपने एक मिनट लगाया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वो अगले क्वेश्चन में लगा के आप लोग टिक कर सकते हैं। आपको ये तो पता चला चालीस से ज़्यादा होगा और बयालीस थोड़ा ही ज़्यादा है, पर इतना भी ज़्यादा नहीं होगा कि एकदम इकतालीस बयालीस हो जाएगा, क्योंकि अप्रॉक्स वैल्यू पूछा है, समझ रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ से आप लोग मार्जिन लेकर टिक कर सकते हैं, मे भी हो सकता है फोर्टी सेवन हो जाए, कोई इशू नहीं है, लेकिन इतना मार्जिन आप लोग लेके टिक कर सकते हैं। देखिए मैं इसका फ़ायदा बताता हूँ, बेनिफिट बताता हूँ। अगर तीन से चार क्वेश्चन भी आपने इसका मार्जिन लेके टिक किया और आपके अटेम्प्ट हुए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए नॉर्मल तरीके से और ट्वेंटी फाइव सही हो गया, आपके एक्यूरेट हो गया मान लीजिए, या एक, एक गलत भी कर दिया तो भी आपका ट्वेंटी फोर सही हो गया मान लीजिए, एक तो हैंड स्लिप हो जाता है, लेकिन इसमें आपने ट्वेंटी नाइन अटेम्प्ट किए दोस्तों, ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी सेवन आपके सही हो गया, मान लीजिए एक इसमें से गलत हो गया, एक पहले गलत, तो देखिए आपका अटेम्प्ट बढ़ गया दोस्तों, ट्वेंटी सिक्स भी आपका सही हुआ, तो स्कोर तो ओवरऑल आपका इंक्रीज हो ही गया। फिर इसके लिए टेंशन नहीं लेना है, समझ रहे हैं। तो एक आध क्वेश्चन आपको ऐसे अटेम्प्ट लेने पड़ेंगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। Raju give sixty percent of the monthly salary to his wife. सबसे आसान तरीका होता है सौ ले कहीं चलिए, अपनी पत्नी को कितना दिया उसने, साठ दिया, एंड रिमेनिंग कहीं भी किया, म्यूचुअल फंड में किया, out of the money he got, out of his money, जो अच्छा धर्म पत्नी को जो उसने पैसा दिया वो मिला, उसने स्पेंड किया बीस परसेंट ग्रोसरी पे, तीस परसेंट रेंट पर, तो पचास परसेंट तो उसने खर्च कर दिया, बचाए कितना पचास परसेंट, तो पचास परसेंट इसका कितना हो जाएगा आधा, तो साठ का पचास परसेंट आधा कितना हो जाएगा तीस, तो तीस का वैल्यू दिया हुआ है, अमाउंट कितना बचा अट्ठारह हज़ार, तो जीरो से जीरो कैंसिल, तो तीन से कटा छः, एक का वैल्यू कितना हो गया छः सौ। क्या पूछा हमसे मंथली सैलरी, तो मंथली सैलरी के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, दो जीरो इधर लगा दीजिए, सौ हो जाएगा, दो जीरो इधर लगा दीजिए तो मंथली सैलरी कितना हो गया दोस्तों इसका? साठ हज़ार। उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा। मंथली सैलरी कितना हो गया इसका? साठ हज़ार। क्लियर है? ये तो परसेंटेज से हमने सॉल्व किया। इस क्वेश्चन को हम लोग रेशियो से भी देख लेते हैं। क्या रेडी है आप लोग रेशियो से देखने के लिए? कमेंट करके जरूर बताइएगा रेशियो से अच्छा लगा या परसेंटेज से। ये क्वेश्चन आप लोग कमेंट करके जरूर हमें बताइएगा कि आप लोगों को रेशियो पसंद आया या परसेंटेज इस पार्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। देखिए सिक्सटी परसेंट की वैल्यू आपको पता होती है कितना, थ्री बाई फाइव। पाँच में से तीन धर्म पत्नी को दे दिया, पाँच में से कितने दिया, तीन, और ये बीस और तीस पचास खत्म हो गया, तो रिमेनिंग जो बचा वो कितना बचा, पचास परसेंट। पचास परसेंट की वैल्यू वन बाई टू, दो में से एक उसने क्या कर लिया, बचा लिया। दोनों काम जरूरी होता है तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो दस में से कितना हुआ, तीन, और ये तीन का वैल्यू कितना है, अठारह हज़ार, तो दस का वैल्यू छः थ्री का अठारह, तो कितना हो जाएगा, साठ हज़ार। क्या समझ आया सबको? क्लियर है? तीन चार चीज़ें होती ना तो काफ़ी आसानी से रेशियो से होता, पर यहाँ दो ही चीज़ें थी, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसानी से हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सारे दोस्तों देखिए जो भी क्वेश्चन आज की क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सब IBPS PO 2019 का है, ये मुझे बताना नहीं पड़ेगा आप लोगों को, ऑलरेडी मैं लिख दिया हूँ, ठीक है। अब कह रहे हैं ना देखिए सबसे सही चीज़ देखिए, ये क्वेश्चन को आप लोग पहले मैं बताता हूँ स्टूडेंट अप्रोच क्या होता है इस क्वेश्चन के लिए। आप एग्जाम में जो लगाते हो और फंसते हो गलती कहाँ करते हो, कहते हैं चार year ago the ratio of A and B age is five is to three, ठीक है। अब आप क्या करते हो, इसको फाइव एक्स ले लेते हो, इसको ले लेते हो थ्री एक्स, चार साल एगो है तो इसमें चार साल ऐड कर देते हो, इसमें भी चार साल ऐड कर देते हो, तो ये हो जाता है फाइव एक्स प्लस फोर और ये हो जाता है three x plus four, clear है। दोनों को जोड़ देते हो, the sum of percentage of A B and C is अस्सी ईयर्स। अब ए बी सी, तो ये तो ए हुआ बी हुआ, अब सी का नहीं पता, तो A plus B plus C यहाँ पे ले लेते हो कितना, सी। तो सी के लिए देखिए आप लोग का दिया हुआ है, if the C percentage is equal to the sum of percentage of A and B, तो सी का भी आप लोग ये ट्वाइस लगा देते हो, यहाँ पे क्या कर देते हो फाइव एक्स प्लस फोर, आप प्लस का three x plus four C के लिए भी, आई सारा का सम कितना है अस्सी, sum of percentage of A B and C is अस्सी, तो यहाँ से पाँच पाँच दस और तीन तीन छः, तो दस और छः सोलह एक्स प्लस चार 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 सोलह इज इक्वल टू अस्सी, तो सोलह सोलह कट गया, तो x plus one is equal to five, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, एक्स की वैल्यू दोस्तों कितनी आ गई सिक्स। हमसे क्या पूछा, what is the percentage of A, तो ए का परसेंटेज कितना हो जाएगा फाइव एक्स प्लस फोर, ए का परसेंटेज कितना है फाइव एक्स प्लस फोर, छः पचे तीस और चार चौंतीस, thirty four is the right answer. देखिए हमें लग रहा है कुछ बेसिक सॉल्यूशन में हम लोगों से काफ़ी गलती हो गई। देखिए सॉल्यूशन ना प्रोसेस लॉन्ग रखिएगा, प्रोसेस आप लॉन्ग रखिएगा तो आंसर भी आपका क्या निकलेगा, गलत निकलेगा। तरीका है, कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकता है, इंसान है आपसे भी हो सकता है। तो सोचिए यहाँ हम लोग काफ़ी रिलैक्स मूड में बना रहे हैं तो गलती हो गया, तो एग्जाम में भी चांसेज हैं कि इस पार्टिकुलर क्वेश्चन में आपसे प्रॉब्लम हो जाए। एक बार देखते हैं कहाँ मिस्टेक हुआ। If C percentage is equal to the sum of percentage of A and B, C का परसेंटेज ए और बी के इक्वल है, तो सी का परसेंटेज ए और बी के इक्वल होगा, क्लियर है। तो यहाँ से एट एक्स प्लस एट बराबर एटी, तो यहाँ पे तो सही है, ये हाफ करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एट एक्स प्लस एट बराबर एटी, आठ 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 तो ये दस तो नाइन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे कितना नाइन हो जाएगा। हम लोग गलती कहाँ की है दोस्तों, देखिए मिस्टेक यहाँ पे हुआ है, ये x प्लस वन बराबर फाइव, तो x माइनस हो जाएगा ना, तो यह वैल्यू फोर हो जाएगा, फाइव माइनस वन कितना फोर, तो x का वैल्यू फोर, तो बीस और चार चौबीस, तो बीस और चार ये कितना हो जाएगा twenty four is the right answer. उम्मीद करते हैं समझ आया होगा सबको, बीस और चार चौबीस, क्लियर है। चलिए दोस्तों अभी आपका अप्रोच है, इसमें आप नहीं भी लीजिएगा ना दोस्तों तो एक मिनट आप ले लेते हैं, फिर कहते हैं सर देखिए ना एग्जाम में टाइम नहीं मिलता। आप कम से कम एक से डेढ़ मिनट आप इसमें टाइम लेते हो और कहते हैं सर टाइम नहीं मिलता। अर्थमेटिक के क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं कि एक एक मिनट एक एक मिनट सब में लग जाए, अरे नहीं लगेगा, आप लोग सिर्फ देख के क्वेश्चन कीजिएगा। देखिए मैं बताता हूँ विदाउट पेन इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। देखिए कुछ नहीं करना, दस में से चार पांच क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे जो आप सीधा देख के उड़ा दीजिएगा बिना पेन के। अभी मैंने ये पैंतालीस वाला भी बताया था आपको, ये इससे पहले वाला ये क्वेश्चन जो आप लोग सीधे देख के इसको टिक कीजिएगा। देखिए इसको भी कैसे करना, बहुत सिंपल है। देखिए सी का परसेंटेज ए और बी के बराबर है, इसका मतलब आधा ए और बी का है, आधा सी का है। इसका मतलब समझ रहे हैं, सी भी चालीस साल का है और ए और बी मिला के चालीस साल के हैं, तो ए और बी का रेशियो कितना दिया हुआ है, five is to three ratio दिया हुआ है दोस्तों। चार साल पहले हैं तो ए प्लस बी जो प्रेजेंट आएगा वो कितना आएगा, फोर्टी, फोर्टी क्या आएगा आपका प्रेजेंट। मैं लिख रहा हूं ताकि आप समझ पाए, नहीं तो ओरली बना सकते हैं। चालीस आएगा प्रेजेंट, तो चार साल पहले ए भी चार साल कम होगा, बी में भी चार साल कम होगा, तो आठ साल कम होगा, तो आठ साल कम होगा तो अस्सी हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा, तो आठ यूनिट का वैल्यू दोस्तों कितना हो जाएगा थर्टी टू। तो एक का चार, पांच का कितना हो जाएगा बीस, और बीस में चार साल पहले है तो चार साल और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस इज द राइट आंसर। इसमें कुछ लिखना ही नहीं था, देखिए आप ओरली बना सकते थे। सी का जो है वो ए और बी के बराबर है, इसका मतलब सी का जितना है उतना ही ए और बी का है, मतलब आधा आधा है, तो सी का भी चालीस है, ए बी का मिला के भी चालीस है, तो ए बी का प्रेजेंट चालीस है, तो चार साल पहले कितना, ए में भी चार साल माइनस होगा, बी में भी चार साल माइनस होगा दोस्तों। तो यहाँ पे क्लियर है, तो दोनों का प्रेजेंट चालीस में से चार चार मतलब आठ साल माइनस होगा, तो कितना हो जाएगा बत्तीस हो जाएगा। आठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों बत्तीस, आठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी बत्तीस, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा चार, आठ की वैल्यू बत्तीस, तो एक का आपका कितना हो जाएगा चार, तो पांच का बीस। अब बीस जो हुआ ये चार साल पहले हुआ, तो अभी प्रेजेंट के लिए क्या करेंगे हम चार साल ऐड कर देंगे, बीस आपका चार साल पहले हुआ, तो प्रेजेंट के लिए हम कितना ऐड कर देंगे दोस्तों, तो यहाँ प्रेजेंट के लिए हम चार साल ऐड कर देंगे चौबीस। देख के ना ओरली बना सकते हैं आप लोग, क्वेश्चन देख के आप लोग ऐसे ही टिक कर सकते हो। चलिए दोस्तों moving to our next question. कह रहा है in a milk and water solution the ratio of milk to water three is to one. Milk और वाटर का रेशियो कितना है थ्री इज टू वन है, ठीक है। Twenty litre of the mixture is taken out and nine litre nine litre milk is added. बीस लीटर निकाल दिया गया, नाइन लीटर मिल्क ऐड कर दिया गया to the mixture, then the percentage of water in the mixture becomes इतना। तो वाटर का परसेंटेज कितना हो गया, तो वाटर का परसेंटेज हुआ Fourteen two by seven percent. Water का परसेंटेज कितना हो गया? Fourteen two by seven percent. What is the total volume of initial mixture? Initial mixture का टोटल वॉल्यूम पूछा। तो पहले एकदम बेसिक से इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए किसी को, नहीं। चलिए रेशियो दिया हुआ है थ्री इस टू वन, तो थ्री इस टू वन जो है इसी रेशियो में बीस निकलेगा तो टोटल चार में कितना निकलेगा? बीस निकलेगा, तो एक में कितना निकलेगा? पाँच, और तीन में कितना निकलेगा? पंद्रह। तो यहाँ पे हम लोग इसको थ्री एक्स ले लेते हैं, यहाँ पे एक्स ले लेते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो थ्री एक्स में से पंद्रह निकल गया और एक्स में से कितना निकल गया? पाँच। अब इसमें हमने नौ ऐड किया है, क्या नौ? नाइन लीटर मिल्क ऐड किया है दोस्तों हमने, तो नाइन लीटर हमने मिल्क ऐड कर दिया। अब देखिए मिल्क और वाटर का रेशियो हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो परसेंटेज ये कह रहा है इसकी वैल्यू कितनी होती है? वन बाई सेवन, इसका वैल्यू कितना होता है? वन बाई सेवन। ये किसका परसेंटेज दिया हुआ है? वाटर का। मतलब टोटल सात में से एक वाटर है, सात में से एक वाटर है तो मिल्क कितना होगा? छः। सात में से एक वाटर है तो मिल्क कितना होगा? छः। अब बेसिक भी है तो बहुत ज़्यादा बेसिक उसको ले जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो थ्री एक्स और पंद्रह और नौ तो प्लस का सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी दोस्तों प्लस का सिक्स नहीं माइनस का सिक्स हो जाएगा, is equal to five x minus का थर्टी, ये इधर जाएगा तो टू एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर, टू एक्स हो जाएगा ना, ये टू एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर। क्लियर है? नहीं समझ पाए आप लोग। देखिए ये थ्री एक्स माइनस पंद्रह प्लस नौ कितना हो जाएगा? नौ छः पंद्रह, तो माइनस सिक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? सिक्स एक्स। यहाँ दोस्तों देखिए गलती हो गई ना, ये सिक्स एक्स बेसिक में यही होता है, ज़्यादा लिखिएगा ना एक्स वेक्स, एक्स के पीछे भागिएगा तो यही होगा ही। एक्स आपका कभी था ही नहीं, एक्स आपका रहता ना तो एक्स बनता ही नहीं। एक्स क्या है? जो आपकी ज़िंदगी से चला गया, जो एक्स आपकी लाइफ में रहता तो एक्स वो बनता ही नहीं, फिर उसको हम लोग एक्स नहीं बोलते। तो यही है, एक्स के पीछे भागिएगा तो यही होगा, कभी पाँच कभी छः, तो सिक्स ये लाजमी है, ऐसा गलती हो जाता है, जैसे हमने फाइव एक्स लिखा हो जाता है। तो सिक्स एक्स माइनस का थर्टी, तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा? Six x minus three x, तो यहाँ पे थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स का वैल्यू ट्वेंटी फोर, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया? एट, और फोर एक्स हमको निकालना है तो फोर एक्स कितना हो जाएगा? आठ चौका बत्तीस, तो इनिशियल टोटल जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा? Thirty two, option number A. Clear है? उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, बहुत अच्छे से समझ आया होगा दोस्तों। थोड़ा सा ना इस क्वेश्चन को हम लोग चेंज करते हैं और मैं पहले कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ आपको, ठीक है। क्वेश्चन को चेंज करते हैं और मैं पहले कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, फिर वापस से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। कोई इशू नहीं होना चाहिए किसी को, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक। ये ना बीस हम लोग काट देते हैं यहाँ से, ये जो बीस था इस बीस को हम काट के नौ लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए किसी को। मतलब नाइन लीटर मिक्सचर निकाला और नाइन ही लीटर हमने मिल्क ऐड कर दिया, मतलब जितना मिक्सचर हमने निकाला था उतना ही हमने मिल्क ऐड कर दिया। तो देखिए पहले मिल्क और वाटर रेशियो कितना था? थ्री टू वन। बाद में देखिए ये वन बाई सेवन वाटर है तो एक वाटर है तो मिल्क कितना होगा? छः। एक वाटर है तो मिल्क छः होगा। अब देखिए वाटर में चेंज नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि मिल्क ऐड हुआ है। तो मिल्क कितना ऐड हुआ था? तीन। मिल्क कितना ऐड हुआ? तीन, ठीक है दोस्तों। और तीन का वैल्यू यहाँ पे लिख लीजिए, तो तीन का वैल्यू नाइन लीटर, तीन का अब हम ये क्यों सॉल्व कर रहे हैं, इस इस चीज़ को ना हम लोग नहीं सॉल्व कर रहे हैं। एक बार मैं समझाता हूँ। देखिए ये मिक्सचर था जिसमें रेशियो थ्री टू वन था, ये नौ लीटर या बीस लीटर निकालने के बाद भी तो रेशियो ये वही रहेगा थ्री टू वन। अब जब एडिशनल देखिए जैसे ना आपके यहाँ मेहमान आते हैं तो मेहमान आते हैं तो शरबत या रसना जो भी बनता है तो उसमें ना रेशियो जब तक नहीं बदलेगा, जब तक आप एक्स्ट्रा चीनी एक्स्ट्रा पानी नहीं डालिएगा तब तक मिठास चेंज नहीं होगी। अगर उस जग में से निकाल के एक गिलास आप पी लीजिएगा, एक गिलास मम्मी पी लेंगे, एक गिलास मेहमान को दे दीजिएगा, तो मिठास चेंज नहीं होगी, मतलब रेशियो चेंज नहीं होगा। रेशियो जब ही चेंज होगा जब तक एक्स्ट्रा चीनी और पानी नहीं डालिएगा। तो ये जो आप मिक्सचर टेकन आउट किए हैं, मिक्सचर आपने जो निकाला है, कंप्यूटर जी कहाँ चलेगा इधर आप, मिक्सचर जो आपने टेकन आउट किया इसमें रेशियो नहीं बदलेगा, रेशियो जब तक एक्स्ट्रा चीनी या पानी नहीं डालेगा चेंज होगा। अब रेशियो यहाँ पे आपने डाला तब जाके रेशियो कितना हो गया, सिक्स इस टू वन, क्लियर है। तो तीन में नौ तो एक में तीन, और फाइनल जो कंसंट्रेशन हमने निकाला वो कितना हो गया, छः और एक सात, तो तीन में नौ तो एक में तीन और सात में कितना हो गया दोस्तों, तो सात में हम लोग देख रहे हैं इक्कीस हो गया, क्लियर है, सात में इक्कीस, तो नौ निकाले होते नौ डाले होते तो इक्कीस आंसर हो जाता है। ये कैपेसिटी कितनी हो जाती है, फाइनल जो कंटेनर जो भर गया हमारा वो इक्कीस इसका क्या हो जाता, कैपेसिटी हो जाता है, इक्कीस कंटेनर की कैपेसिटी हो जाती है। और यही फाइनल भी होता, यही फाइनल भी हो जाता और यही इनिशियल भी होता, क्योंकि जितना निकाला था उतना हमने डाल दिया। आधा क्वेश्चन हमने यहाँ से सॉल्व किया था। लेकिन दोस्तों देखिए वापस से ओरिजिनल क्वेश्चन पे आते हैं, तो देखिए ओरिजिनल क्वेश्चन और इसमें चेंज क्या करना पड़ेगा हमें, तो यहाँ थोड़ा सा मिटा देते हैं हम लोग। यहाँ पे कितना था हमारे पास, तो कंप्यूटर जी यहाँ पे दिखा देते हैं सिक्स। अब देखिए चेंज क्या होगा, यहाँ पे हमारा जो चेंज होगा ना, अब देखिए हमने ना आपसे लिया बीस रुपया, कितना रुपया लिया आपसे, बीस रुपया, आपको हमने लौटाया नौ रुपया, तो कितने की कमी रह गई, तो ग्यारह की कमी रह गई, ग्यारह की क्या रह गई, कमी रह गई, तो ग्यारह को भरपाई करना पड़ेगा, तो इक्कीस में ग्यारह को और भरपाई करना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस is the right answer, clear है। हम लोग फाइनल क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि फाइनल में पूरा भरा हुआ है और इनिशियल जितना भरा हुआ था फाइनल भी उतना ही भरा हुआ था। ये क्लास में मैं एकदम डिटेल में समझाता हूँ इस टाइप के क्वेश्चन को, मैं हमेशा बोलता हूँ, चाहे बैंक हो चाहे एसएससी हो चाहे रेलवे हो, ये टाइप में एकदम जो आपका होता है ना रिप्लेसमेंट वाला, इस पे क्वेश्चन पूछना ही पूछना है दोस्तों, बहुत चांसेस रहते हैं, हर एक साल इस पे क्वेश्चन पूछता है दोस्तों, कोई नई बात नहीं है। आपको एकदम अप्रोच इसके सुधारने पड़ेंगे, जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलना ही मिलना है। चलिए moving to our next question, अपने आखिरी क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कंप्यूटर जी जल्दी से ले चलिए। सारे आज की देखिए आज के सेशन में जो भी क्वेश्चन हम लोगों ने लिए वो IBPS PO 2019 का ही है। एक बार वीडियो को पॉज करें और आप लोग खुद से ट्राई करें। देखिए इन्वेस्टमेंट का रेशियो, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम का जो रेशियो होता है वही प्रॉफिट का रेशियो होता है। तो इन्वेस्टमेंट का रेशियो दो और तीन का है, इन्वेस्टमेंट का रेशियो कितना है दो और तीन का, तो ए ने दो रुपया किया और बी ने कितना किया तीन रुपया। टाइम का रेशियो ये फाइव इज टू थ्री, तो दोस्तों दस और नौ हो गया, दस और नौ टोटल मिला के प्रॉफिट, ये प्रॉफिट का रेशियो उन्नीस और टोटल प्रॉफिट कितना दिया हुआ है फोर थ्री सेवन ज़ीरो, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू टाइम जाएगा थर्टी एट और फिर ये थ्री टाइम जीरो, दो सौ तीस हो गया। हमसे क्या पूछा है, what is the share of A, A का शेयर मतलब दस, दस का वैल्यू कितना हो गया तेईस सौ, दस का वैल्यू कितना हो गया तेईस सौ, एक जीरो इधर लगा देंगे, ऑप्शन नंबर बी। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेटेड नहीं था। उम्मीद करते होंगे ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। दोस्तों समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, पहले वीडियो को लाइक कीजिए, जब तक हंड्रेड लाइक नहीं होगा नेक्स्ट वीडियो हम लोग नहीं लाएंगे, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो हंड्रेड प्लस लाइक हमें चाहिए इस वीडियो पे, हंड्रेड प्लस लाइक जाएगा तभी इसका पार्ट टू हम लाएंगे। पार्ट टू में हम लोग IBPS PO 2019 जो कुछ और क्वेश्चन है वो हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। इसके बाद हम लोग 2018 में जो क्वेश्चन आए वो डिस्कस करेंगे, 2017 में आए वो डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग IBPS CLERK में जो अर्थमेटिक के क्वेश्चन आए हम लोग वो डिस्कस कर देंगे, अर्थमेटिक के सारे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। पर जब तक हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे जब तक इस वीडियो पे 100 प्लस लाइक नहीं हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए आपको करना क्या है, इस वीडियो को शेयर करना है। क्या करना है, शेयर करना है। और शेयर कर जब तक करते रहना जब तक 100 प्लस लाइक नहीं आ जाए। आपको लगा एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, वीडियो अपलोड नहीं हो रहा था, अपलोड क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि आपने शेयर नहीं किया था। जब तक शेयर नहीं कीजिएगा वीडियो को अपलोड हम नहीं करेंगे, नेक्स्ट वीडियो नहीं आएगा दोस्तों जब तक आप वीडियो को शेयर नहीं कीजिएगा। और शेयर करने के साथ कंडीशन क्या होनी, सबको बोलिए लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। हंड्रेड प्लस लाइक होगा तो नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चन है वो उसके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे, कुछ नए और सुनहरे अंदाज के साथ कि कैसे क्वेश्चनों को हम लोग करते हैं। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद।